रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की अगर बात करी जाए तो ipl शुरू होने से पहले सवाल ये था कि क्या ये टीम जो है वो इस साल ipl की ट्रॉफी लिफ्ट कर पाएगी, लेकिन अब सवाल जो है वो बदल चुका है और फैंस यही सवाल कर रहे हैं कि क्या rcb प्लेऑफ के लिए क्वालिफाई कर पाएगी। वीरेंद्र सहवाग की अगर बात करी जाए तो इसके लिए रिस्पॉन्सिबल जो rcb के खिलाड़ी हैं virat kohli के अलावा उन्हें जिम्मेदार ठहरा रहे हैं और अंबाती रायडू की बात करी जाए तो वो इसके लिए virat kohli को ही जिम्मेदार ठहरा रहे हैं।
बिल्कुल, यहाँ पे वीरेंद्र सहवाग का कहना है Virat Kohli will score in 7 out of 14 matches and he will take his total to between 500 to 700 runs in one season, but he can't win 7 games single handedly for the team. अब इसमें क्या कहना वो चाहते हैं मैं आपको बता देती हूँ। उनका ऐसा मानना है कि virat kohli जो है 500-700 रन चढ़ सकते हैं आराम से 7 मैचेस में, 14 मैचेस में, लेकिन सिंगल हैंडेडली वो नहीं जिता सकते। और कहीं ना कहीं ये कॉमन सेंस वाली बात है कि एक प्लेयर कितना भी अच्छा खेल ले, लेकिन बाकी प्लेयर्स का भी शामिल होना, टीम में जो शामिल है उनका अच्छा खेलना बहुत ज़्यादा टीम के जीतने के पीछे ज़रूरी होता है।
बिल्कुल, और जहां तक virat kohli की बात है तो वो हर सीजन जो है वो rcb के लिए अच्छा खेलते हुए नजर आते हैं। अब ऑरेंज कैप की अगर बात करी जाए तो फिलहाल मैं आपको दो टॉप के प्लेयर्स के बारे में बता देता हूं। virat kohli ने 4 मैच खेले हैं और इसमें 203 रन बनाए हैं। रियान पराग की अगर बात करी जाए तो उन्होंने 3 मैच खेले हैं और 181 रन बनाए हैं। और अब उर्विका आपको बताने वाली है कि लास्ट 4 इनिंग्स की अगर बात करी जाए तो virat kohli ने उसमें कितना स्कोर किया है।
बिल्कुल, यहाँ पे सीएसके के खिलाफ मैच हुआ था जहाँ पे 21 रन बनाए थे 20 बॉल्स में। पंजाब के खिलाफ मैच हुआ था, वहाँ पे 79 रन थे 46 बॉल्स में। केकेआर के खिलाफ मैच था, 83 रन थे 59 बॉल्स में। और एलएसजी के खिलाफ जो मैच था उसमें 22 रन थे 16 बॉल्स में।
बिल्कुल, virat kohli की अगर बात करी जाए तो साल 2021 में उन्होंने कप्तानी छोड़ी थी और उसके बाद ipl ऑक्शन जब हुआ 2022 में तब फाफ डुप्लेसी को जो है वो इस टीम में लिया गया था, फिर उन्हें कप्तान बनाया गया और उनके एक्सपीरियंस का फायदा लेने की कोशिश जो है वो रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर करती हुई नजर आई थी, क्योंकि चेन्नई में उनका ट्रैक रिकॉर्ड अच्छा रहा था। अब ग्लेन मैक्सवेल की अगर बात करी जाए तो जो लगातार इस ipl में 4 मैचों के अंदर फेल रहे हैं, उन्होंने 0, 3, 28 और 0 ये स्कोर किया है और उन्हें जो है वो उर्विका मिलने वाले हैं 11 करोड़, तो लगभग 80 लाख से ऊपर जो है वो पर मैच यहां पर उन्हें मिलते हुए नजर आएंगे।
बिल्कुल, बहुत ज़्यादा सरप्राइजिंग बात हो जाती है कि इतने महंगे बिकने वाले प्लेयर्स हैं लेकिन प्रदर्शन के नाम पे जीरो पे आउट हो जाते हैं। कैमरन ग्रीन की बात हम करते हैं, यहाँ पे 17.5 करोड़ रुपए जो है ये ले गए हैं और 14 मैचेस इन्होंने खेलने हैं rcb के, जहाँ पे अभी जितने मैचेस खेले मैं रन आपको बता देती हूँ 18, 3, 33, 9, 4 मैचेस में ये रन इन्होंने बनाए हैं। सबसे बड़ी बात ही यही है कि जब rcb इतना पैसा खर्चा कर रही है तो ऐसे प्लेयर्स को लिया क्यों जा रहा है जो खेल नहीं पा रहे हैं। अच्छे प्लेयर्स को अपनी टीम में शामिल करो जो आपकी टीम को जिताने में आपकी हेल्प करे, ना कि कुछ ऐसा स्कोर आपके सामने ला के खड़ा करे।
बिल्कुल, फाफ डुप्लेसी की अगर बात करी जाए तो उन्होंने 35, 3 और इसके अलावा अगर बात करी जाए तो 8 और 19 का स्कोर किया है, 7 करोड़ रुपए ये भी ले रहे हैं। तो जहां तक rcb की बात है तो लगातार ये हमें देखने को मिल रहा है कि प्लेयर्स बदलते हैं। क्रिस गेल भी इस टीम से खेलते हैं, एबी डिविलियर्स भी इस टीम से खेलते हैं, बड़े बड़े लेजेंडरी प्लेयर आते हैं, लेकिन virat kohli अकेले जो है वो खड़े हुए नजर आते हैं। फाफ डुप्लेसी ने एक मैसेज दिया है virat kohli, ग्लेन मैक्सवेल और पूरी टीम के नाम, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि फिलहाल ये मैसेज उन्हें खुद ज्यादा जो है वो इम्प्लीमेंट करना चाहिए।
बिल्कुल कहना है, I think the target was within the reach. We conceded a lot of runs in power play overs, but the bowlers brought us back in the middle and death overs. It was an excellent effort to restrict Lucknow on 181. They were 10 to 15 runs short.
बिल्कुल, अगर टॉप ऑर्डर की बात करी जाए तो उन्होंने कहा कि ये बिल्कुल भी फायर नहीं किया और यही वजह है कि पहला हो, दूसरा हो, तीसरा हो, चौथा मैच हो, यानी कि लगातार मैच जो है वो हम देख रहे हैं जिसमें rcb का टॉप ऑर्डर फायर नहीं करता और फिर बाद में दिनेश कार्तिक हो, महिपाल लोमरोर हो, ये खिलाड़ी कुछ खास कमाल नहीं कर पाते हैं। अब इस वीडियो को खत्म करने से पहले फटाफट मैं आपको बता देता हूं कि virat kohli जो है वो rcb के फेलियर्स के लिए जिम्मेदार हैं, ये कहना है अंबाती रायडू का। अब क्यों कहना है? क्योंकि जब भी ऑक्शन हुआ, जब भी कोई खिलाड़ी को रिलीज किया गया तो virat kohli की सहमति जरूर ली गई होगी। तो इसी को लेकर अंबाती रायडू का कहना है कि ऐसे प्लेयर्स को बैक करना चाहिए था जो अच्छा खेलते हैं। केएल राहुल की बात करी जाए या फिर और खिलाड़ियों की बात करी जाए, हर खिलाड़ी जो है वो rcb से ही निकला है। अब अगले मैच कौन कौन से उर्विका कहां कहां होने वाले हैं, ये एक बार देख लेते हैं।
बिल्कुल, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि 4 मैचेस खेलने के बाद 9th position पे आ चुकी है rcb. और मैचेस की अगर हम यहाँ पे बात करें तो अगला मैच 6 अप्रैल को होगा राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ। 11 अप्रैल को उसके बाद rcb खेलती हुई नजर आएगी मुंबई इंडियंस के साथ। और आप जो अगला मैच होगा वो 15 अप्रैल को होगा, सनराइजर्स हैदराबाद के खिलाफ खेलते हुए नजर आएगी rcb.
तो मैं फटाफट आपको बता दूं कि अगर बात करी जाए माइकल वॉन की तो वो कह रहे हैं कि impossible for RCB to win the IPL with this kind of bowling. और बाकी अगर रिएक्शंस की बात करी जाए तो सारे लेजेंड्स यही कह रहे हैं कि rcb virat kohli के ऊपर डिपेंडेंट है, virat kohli अगर चलेंगे तो थोड़ा संघर्ष करेगी और virat kohli अगर नहीं चलेंगे तो सिराज और यश दयाल, रीसी टॉपली और बाकी जो अगर बात करी जाए अलजारी जोसेफ हैं, उनके बूते जो है ये टीम नहीं जीत पाएगी। तो आपको क्या लगता है, क्या वाकई में अभी virat kohli के बूते या फिर टीम क्लिक करेगी और क्वालिफाई कर पाएगी प्लेऑफ के लिए? इस साल क्या ipl जीत पाएगी rcb? कमेंट करके जरूर बताइएगा।